हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंड्स नहाने से पहले अगर आप इस रेमेडीज को अपने बालों में लगा लेंगे तो आपके बालों की हेट क्रोथ इतनी तेजी से बढ़ेगी कि आपने कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं होगा इसके लिए अपके बा नहीं है तो जलते से चैनल को सब्सक्रेब कर लीजे और बाजो के बैल आइकन को भी ओन कीजे ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें तो आज के इस नुस्खे में आपको सबसे पहले एक प्लीन बाउल लेना है और आपको दो पाउडर ले रहे हो सबसे पहले फ्रेंड हम ले रहे हैं रीठा पाउडर आपको मात्र इसका आधा चमच ही इसमें एड़ करना होगा रीठा पाउडर लेने के बाद आपको इसमें आधा ही चमच आवला पाउडर एड़ करना होगा मैंने इसमें दोनों चीजे एड़ कर ली है इसके बाद अब आपको लेना होगा कोकोनेट ओईल आपको फेंड़ इसमें तीन से चार चमच नारियल तेल एड़ करना होगा इस तरह से आप इसमें कोकोनेट ओईल एड़ कर दीजिए कोकनेट ओईल को एड़ करने के बाद अब आपको इसमें एक तेल और एड़ करना होगा वह है फेंड्स कैस्ट्रोई यानि की फेंड्स अरहंडी का तेल आपको मात्र इसमें एक चमच अरहंडी तेल एड़ करना होगा ये तेल हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देता है, घना बनाता है, बेजानपन को दूर करता है और बालों को सिल्की साइंस मूद बनाने का काय करता है इसके बाद आपको इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना होगा mix करने के बाद friends आप इसे नहाने से पहले अपने बालों में apply कीजेगा आपको friends इसकी मसाज अपने बालों की जड़ों में करनी है ये oil इतना है कि आपके पूरे बालों में अच्छे से लग जाएगा सबसे पहले आप इस paste को बालों की जड़ों में मसाज कीजे और इस oil को पूरे बालों में लगा लिक कर छोड़ दीजेगा लगबक आधे घंटे के लिए उसके बाद आप अपने बालों को शैंपू कर लीजे जो भी शैंपू आप यूज करते हैं उससे आपने बालों को वाश कर लीजे यकीन मानी इसके यूज से आपके बालों का जड वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीचे शेयर कीचे और कमेंट्स के जरी भी मुझे जरूर बताईएगा